हेलो फ्रेंड्स, स्वागत है आपका आपके अपने चैनल होम TUITION पे। दोस्तों आज इस वीडियो में हम बात करने वाले हैं Haryana police male constable final cut off के बारे में कि कितने आपके स्कोर अगर बन रहा है तो आप अपना Selection पक्का समझ सकते हैं। तो अगर आप जानना चाहते हैं वीडियो को ध्यान से पूरा जरूर देखेंगे दोस्तों। दोस्तों अगर आप इस चैनल पे नए हैं, चैनल को SUBSCRIBE कर लीजिए, बेल आइकन को प्रेस कर लीजिए और किसी प्रकार की लेटेस्ट न्यूज अपडेट को पाने के लिए हमें Telegram Channel पे ज्वाइन कर लीजिए, वहां पर अपडेट हम डालते रहते हैं दोस्तों। तो आइए शुरू करते हैं हमारे आज की इस वीडियो को। तो Haryana police male constable cut off के बारे में हम यहाँ पे बात करेंगे दोस्तों। तो Cut Off है वो बनने से पहले बहुत सारे फैक्टर यहाँ पे काम करते हैं कि जैसे भाई कितने बच्चों ने एग्जाम दिया, कितने बच्चों ने रिटन एग्जाम क्वालिफाई किया, अच्छा जिन्होंने रिटन एग्जाम क्वालिफाई किया उनका एवरेज स्कोर कितना था, फिर उनमें से फिजिकल कितनों ने पास किया उनका एवरेज स्कोर कितना था, और उसके बाद पीएमटी कितनों ने क्वालिफाई किया उनका एवरेज स्कोर कितना था, एक्स्ट्रा मार्क्स कितने हैं, शिफ्ट जो बच्चे फिजिकल पास हुए हैं पीएमटी जिन्होंने क्वालिफाई किया उनकी शिफ्ट कौन सी थी, क्या 31 वाले ज्यादा पास हुए हैं या एक वाले ज्यादा पास हुए हैं। इस प्रकार के बहुत सारे फैक्टर Cut Off को निर्धारित करेंगे दोस्तों। तो हम यहां पे डिटेल से बात करेंगे, आप वीडियो को ध्यान से और पूरा देखिए ताकि हर चीज आपको समझ में आए दोस्तों, ठीक है। तो चलिए देखते हैं। तो सबसे पहले यहां पे दो चार फैक्ट की हम बात करेंगे। सबसे पहले मैं बात करता हूं दोस्तों की कैंडिडेट कैंडिडेट की बात करें दोस्तों तो अड़तीस हजार पांच सौ सैंतालीस कैंडिडेट्स ने रिटन एग्जाम क्वालिफाई किया, ठीक है दोस्तों। अड़तीस हजार लोगों ने रिटन एग्जाम क्वालिफाई किया, जिनमें से उनतीस हजार, लगभग उनतीस हजार के आसपास कैंडिडेट ने पीएसटी यानी रनिंग को पास कर दिया। यानी सीधे तौर पर अगर हम देखें तो अड़तीस हजार में से उनतीस हजार रह गए, यानी लगभग लगभग हम देखें तो नौ हजार कैंडिडेट पीएसटी ही पास नहीं कर पाए, यहां से वो बाहर हो गए, ठीक है दोस्तों। इसके बाद अगर बात करें तो पीएसटी के बाद अगला इवेंट था जी पीएमटी। तो पीएमटी में बहुत सारे बच्चे कुछ एब्सेंट रहे, कुछ डॉक्यूमेंट्स जिनके पूरे नहीं थे या कुछ हाइट में निकले, कुछ चेस्ट में भी निकले हैं। तो इस प्रकार ओवरऑल हमारे पास लगभग लगभग सत्ताईस हजार कैंडिडेट हैं जो अभी हमारे साथ कंपटीशन में बने हुए हैं दोस्तों। तो यहां से अगर हम ओवरऑल देखें तो दो हजार के आसपास कैंडिडेट यहां से हो गए। यानी कहने का मतलब यह है कि अगर अड़तीस हजार लोगों ने रिटन एग्जाम के लिए क्वालिफाई किया तो फाइनल हमारे पास सत्ताईस हजार ही कैंडिडेट बचते हैं जो कि कंपटीशन में बने हुए हैं दोस्तों। तो यहां से एक बात क्लियर होती है कि लगभग लगभग दोस्तों यहां पे हम कहें तो भाई 11,000 कैंडिडेट, हाँ जी 11,000 कैंडिडेट यहां से बाहर हो चुके हैं। लेकिन 11,000 कैंडिडेट वो हैं दोस्तों, इनमें से कुछ रिटन एग्जाम में भी पास हो गए थे लेकिन पीएसटी पास नहीं कर पाए। फिर उनमें से कुछ लोग बाहर हुए पीएमटी में, और पीएमटी में 27,000 कैंडिडेट्स में से दोस्तों लगभग 3800 कैंडिडेट दूसरे स्टेट से हैं, अदर स्टेट से हैं। पहली चीज तो आपको ये समझ में आ गई होगी दोस्तों। अब दूसरी चीज ये है कि जो बच्चे 38,000 से 29,000 में आए हैं, तो पहले तो हम बात कर लेते हैं बाहर होने वाले कैंडिडेट्स की। तो बाहर होने वाले कैंडिडेट ज्यादातर इनमें से दोस्तों 60% कैंडिडेट वो हैं जो लगभग टॉपर्स की श्रेणी में आते हैं, जिनके 100 क्वेश्चंस में से 70 क्वेश्चन प्लस सही थे दोस्तों। बाकी कुछ कैंडिडेट ऐसे भी हैं जो लगभग एवरेज स्कोर के थे, 65 से 70 वाले भी बाहर हुए हैं, और कुछ कैंडिडेट ऐसे हैं जो लोअर स्कोर वाले हैं। क्योंकि आपको पता है कि सर्दियों के मौसम में फिजिकल हुआ था, रनिंग हुई थी, तो ना तो मौसम की कोई दिक्कत थी, भाई गर्मी बहुत ज्यादा पड़ रही थी तो गर्मी में फिजिकल नहीं होगा। यहां पे जो बाहर हुए हैं वो दो प्रकार के कैंडिडेट बाहर हुए हैं। पहला तो वो कि ज्यादातर जो टॉपर रहते हैं, जो पढ़ाई पर ज्यादा ध्यान देते हैं, वो लगभग फिजिकल के लिए टाइम नहीं निकाल पाते हैं और वो फिजिकल की तैयारी नहीं करके गए थे, वो क्वालिफाई नहीं कर पाए, यानी मतलब 12 मिनट में 2.5 किलोमीटर वो पूरा नहीं कर पाए। कुछ कैंडिडेट ऐसे थे जो फिजिकल देने ही नहीं गए। जिस प्रकार आपने देखा कि रिटन एग्जाम में ही अटेंडेंस बहुत कम थी कैंडिडेट्स की, वैसा ही यहां पे हुआ कि फिजिकल देने नहीं गए, क्योंकि कुछ बच्चों को ये पता नहीं था कि हमारा रिटन एग्जाम पास होगा कि नहीं होगा, तो वो तैयारी जो लोअर वाले जो फेल हुए हैं उनका रीजन यही था, क्योंकि बहुत सारे लोगों को पता ही नहीं था कि हमारा रिटन एग्जाम पास भी होगा कि नहीं होगा, हम फिजिकल मतलब फिजिकल के लिए हमें बुलाया भी जाएगा कि नहीं बुलाया जाएगा, तो टाइम कम मिला था, तैयारी नहीं हो पाई। इस प्रकार से फैक्टर हैं कि ये जो 11,000 कैंडिडेट है इनमें से ज्यादातर कौन है दोस्तों, टॉपर है, ठीक है, और टॉपर ही डिसाइड करते हैं Cut Off को। पहली चीज तो आपको ये समझ में आ गई होगी। दूसरी चीज दोस्तों बात करते हैं वैकेंसीज की। तो वैकेंसी की बात करें दोस्तों तो टोटल कुल मिलाकर 5,500 वैकेंसी है। टोटल कैंडिडेट दोस्तों 27,000 हैं। तो 27,000 कैंडिडेट अभी लाइन में लगे हुए हैं, 5500 यहां पे वैकेंसी है। तो मैं सकता हूं कि एक सीट पर लगभग 5 उम्मीदवार लड़ाई लड़ रहे हैं, ठीक है दोस्तों। और ये जो 3800 कैंडिडेट है ये इस 27,000 में से, यानी 27,000 में से ही 3800 कैंडिडेट अदर स्टेट से हैं, ठीक है। ये क्यों महत्व रखता है ये अभी हम डिस्कस करेंगे, ठीक है। यहां तक समझ में आया। अब बात आते हैं दोस्तों एक और फैक्टर यहां पे परसेंटाइल।
तो देखिए परसेंटाइल एक ऐसा मेथड है जो खुद एचएसएससी को ही समझ में नहीं आया कि क्या हमने लागू कर दिया, किनको पास किया, किनको फेल किया। क्योंकि लड़कियों के रिजल्ट में हमने देखा कि बहुत सारी लड़कियां जो एक्चुअल में बहुत ज्यादा इनका स्कोर था वो पास ही नहीं हो पाई, और एक 60 जिनके क्वेश्चन सही थे, पचपन क्वेश्चन सही वाले थे, वो भी सेलेक्ट हुई। ठीक है, तो परसेंटाइल जो एक्चुअल में मेथड है वो क्या है दोस्तों, वो देख लीजिए। सबसे पहले बात करते हैं कि जो एग्जाम है आपका उसमें दो क्राइटेरिया थे दोस्तों। पहला रिटर्न एग्जाम, ये समझना बहुत ज्यादा जरूरी है दोस्तों। रिटर्न एग्जाम कितने नंबर का था जी? 80 मार्क्स का। इसके अलावा दोस्तों एक्स्ट्रा मार्क्स कितने थे दोस्तों? 20 मार्क्स। अच्छा, 20 मार्क में भी दो कैटेगरियां हैं, एक 10 नंबर है जी एजुकेशन क्वालिफिकेशन के और 10 नंबर थे आपके जी सोशल इकोनॉमिक क्राइटेरिया के। अब ये जो 10 नंबर एजुकेशन क्वालिफिकेशन के हैं इसमें भी तीन कैटेगरियां हैं, एक है जी ग्रेजुएट पास, एक है जी पोस्ट ग्रेजुएट और एक है जी एनसीसी। क्रम से 4 3 3 3 नंबर थे। ठीक है, और जो 10 नंबर है सोशल इकोनॉमिक क्राइटेरिया के, इसमें दो कैटेगरियां हैं। 5 नंबर है जी नो जॉब के, ठीक है, नो जॉब के, और 5 नंबर है जी सोशल क्राइटेरिया के, मत सॉरी 5 नंबर कौन से हैं? फादरलेस के, ठीक है, फादरलेस। ठीक है, अब बात करते हैं अगली चीज पर। पहली चीज तो यह है कि जो 3800 कैंडिडेट जो अदर स्टेट के हैं इनको इन 10 नंबरों का फायदा नहीं होगा, पहली चीज। दूसरा यह है, पहले हम परसेंटाइज को थोड़ा सा डिस्कस करना चाहेंगे। परसेंटाइज था क्या? परसेंटाइल ये था कि आपने दैनिक सवेरा की कटिंग भी देखी होगी, जो उस फीमेल कांस्टेबल के रिजल्ट के कुछ दिन बाद ही कटिंग आई थी। उसमें बताया गया था कि परसेंटाइल में हुआ क्या कि जिस लड़की के 75 क्वेश्चन सही थे, जिसके 68 क्वेश्चन सही थे, जिनके 65 क्वेश्चन सही थे, सभी को 100% मान लिया गया। और फिर जो एक्स्ट्रा नंबर थे भाई, किसी के 9 नंबर थे तो 9 इसमें जोड़ दिया गया, इस प्रकार से 109 पर Cut Off बना दी गई। बात आ रही समझ में? तो ये जो तरीका था ये क्या था? गलत था, क्योंकि इसमें एक्स्ट्रा नंबर्स को भी जोड़ा गया। और दूसरी चीज ये थी कि इसमें गलत ये था कि 75 क्वेश्चन वाला और 65 क्वेश्चन वाला दोनों को बराबर में लाके खड़ा कर दिया, जो कहीं से भी सही नहीं था, इसीलिए उसका विरोध हुआ। और अब नए सिरे से रिजल्ट है वो जारी किया जाएगा नए फॉर्मूले के तहत दोस्तों। ठीक है, तो ये फॉर्मूला गलत है, इस पर हम बात नहीं करेंगे। परसेंटाइल के जो मेथड प्रयोग होता है दोस्तों वो होता है जी 100 इंटू एम बाई एन। एन होता है जी टोटल कैंडिडेट, ठीक है कि भाई एक शिफ्ट में कितने, ये सीजीएल में भी लागू होता है, रेलवे में अलग अलग फॉर्मूलेज के तहत लागू किया जाता है। सीजीएल, सीपीओ और हम बात करें रेलवे, उसमें क्या होता है कि नेगेटिव मार्किंग होती है, तो उसमें अलग से फॉर्मूला इजाद किया जाता है, जबकि एचएससी के एग्जाम में नेगेटिव मार्किंग नहीं थी, तो यहां पर केवल यह फॉर्मूला यहीं तक सीमित रह जाता है। एन क्या है जी, एक शिफ्ट में टोटल कितने कैंडिडेट अपीयर हो रहे हैं। दूसरा एम क्या है जी, टॉपर। एम का मतलब होता है जी टॉपर कैंडिडेट, ठीक है। अब ये परसेंटाइल है क्या? परसेंटाइल का मतलब होता है दोस्तों दो प्रकार से चीजें काम करती हैं। जैसे हम एक एग्जाम्पल लेना चाहेंगे छोटा सा, जैसे आर्मी की हम बात करें, इंडियन आर्मी, तो दो प्रकार से रैलियां निकाली जाती है। ओपन जो रैली होती है वो दो प्रकार से होती है। एक होती है जी मैदानी एरिया में, जैसे हरियाणा के चरखी दादरी वगैरह में होती है, अलवर में भर्तियां होती हैं। और दूसरी होती है जी पहाड़ी क्षेत्रों में, ठीक है। पहाड़ी का मतलब है कि जैसे रानी खेत, ठीक है, रानी खेत। तो इसमें होता क्या है दोस्तों कि दोनों में क्राइटेरिया समान रहता है, लेकिन पहाड़ी क्षेत्रों में जो रैली होती है और जो मैदानी भाग में जो रैलियां करवाई जाती है उसमें जो टाइमिंग दी जाती है, वैसे तो आर्मी की रैली में कोई टाइमिंग नहीं होती है, लेकिन थोड़ा सा बेनिफिट दिया जाता है कि जैसे मान लीजिए अगर एवरेज हम बातें बात करें कि भाई 1600 मीटर रनिंग अगर मैदानी क्षेत्र में अगर कोई बच्चा पांच मिनट में कर रहा होगा तो वो क्वालिफाई माना जाएगा। वहीं अगर रानीखेत जैसे क्षेत्रों की बात करें, उस मैदान की हम बात करें तो 1600 मीटर की ही रनिंग आपको करनी पड़ेगी, लेकिन वहां पे टाइम दिया जाएगा जी पांच मिनट पांच सेकंड का, यानी वहां पे पांच सेकंड का क्या होगा, बेनिफिट होगा, लेकिन लेयर क्या रहेगी दोस्तों, बराबर रहेगी। लेयर क्या रहेगी, बराबर रहेगी। बात आ रही समझ में? कहने का मतलब यह है कि जैसे आप सभी जानते भी इकतीस की शिफ्ट थी, एक की शिफ्ट थी और दो की शिफ्ट की। अब बहुत सारे बच्चे वो हैं जो इकतीस वाले थे जिनका बावन क्वेश्चन पे रिटर्न एग्जाम क्वालिफाई हुआ, और एक और दो वाले बहुत सारे ऐसे बहुत सारे ऐसे कैंडिडेट हमारे पास थे जिनके पास मैसेज आए थे, भाई हमारे पास मैसेज आते कि भाई जी हमारे साठ क्वेश्चन है तब भी हमारा Selection नहीं हुआ। वो इसीलिए नहीं हुआ क्योंकि हर शिफ्ट में आपको पता है कि टोटल छह शिफ्ट थे, एक शिफ्ट में चार सेट थे, कुल मिलाकर चौबीस सेट थे, और हर सेट में अलग से शिफ्ट वाइज परसेंटाइल का प्रयोग किया गया, यानी एक शिफ्ट में बावन क्वेश्चन वाला भी रिटर्न एग्जाम क्वालिफाई कर गया, लेकिन अगले ही दिन सेम शिफ्ट का बच्चा साठ क्वेश्चन पे भी रिटर्न एग्जाम के लिए क्वालिफाई नहीं कर पाया। उसके लिए पीछे रीजन था हार्ड शिफ्ट और नॉर्मल शिफ्ट, जैसे मैदानी भाग और पहाड़ी क्षेत्र।
मतलब मैदानी भाग का अगर कोई लड़का है, अगर वो रानीखेत सेंटर में जाकर रनिंग कर रहा है तो उसको पांच सेकंड का फायदा मिलेगा। अगर कोई बच्चा रानीखा रानीखेत क्षेत्र में, रानीखेत के मैदान में पांच मिनट पांच सेकंड में रनिंग कर रहा है तो उसे मैदान में पांच मिनट में ही खत्म करनी पड़ेगी, तब वो क्वालिफाई माना जाएगा। सेम कहानी यहां पे हुई कि इकतीस वाले में बावन क्वेश्चन पे बच्चा सेलेक्ट हुआ, लेकिन एक और दो में साठ क्वेश्चन पे बच्चे सेलेक्ट नहीं हुए। ठीक है दोस्तों, अब जो बात करते हैं जी Final Cut Off की, ठीक है, ये बहुत सारे फैक्टर हैं, बहुत लंबी कहानी हो जाएगी इनको समझते समझते, लेकिन अभी जो रिवाइज फॉर्मूला लगेगा और जब रिजल्ट तैयार होगा तो वो कैसे होगा, तो थोड़ा सा उस पर हम बात करेंगे। इसको मैं रफ कर देता हूं, यहां से समझ लिया होगा आपने, ठीक है, और उसके बाद Final Cut Off पे आ जाएंगे। तो देखिए दोस्तों, हमारे पास लगभग लगभग ढाई हजार कैंडिडेट्स की पीडीएफ पड़ी हुई है, पूरा हमने एमएस एक्सेल पे डाटा तैयार किया था, ठीक है, और उसके आधार पे हमने एवरेज निकालने की कोशिश की थी कि जो कैंडिडेट हैं उनको, उनके जो क्राइटेरिया है वो क्या-क्या है दोस्तों। तो हमने देखा था कि साठ से सत्तर, लगभग साठ परसेंट कैंडिडेट ऐसे हैं जो ग्रेजुएट पास हैं, और लगभग बीस परसेंट ऐसे हैं जो पीजी हैं और एनसीसी ना के बराबर है। ठीक इसी प्रकार दोस्तों बात करें नो जॉब वाले, तो नो जॉब वाले यहां पे ज्यादा है, फादरलेस वाले कम है। लगभग लगभग दोस्तों नो जॉब में हम कह सकते हैं कि साठ से पैंसठ परसेंट कैंडिडेट ऐसे हैं जो नो जॉब की सर्टिफिकेट लेकर चल रहे हैं, लेकिन फादरलेस वाले कैंडिडेट ये कम है, लगभग आप कह सकते हैं कि पांच से सात परसेंट, ठीक है, क्योंकि हमने Haryana Police एसआई में भी देखा बहुत सारे कैंडिडेट तो ऐसे थे कि पांच नंबर के लिए अपने जिंदे फादर को भी दफना दिया, ठीक है, तो वो कहानी भी यहां पे देखने को मिलेगी, लेकिन जो रियल है, जो एक्चुअल है, वो यही डाटा है दोस्तों। अब फाइनल जो परसेंटेज, जो Final Cut Off बनेगी वो कैसे बनेगी, तो Final Cut Off बनेगी दोस्तों आपकी सौ मार्क्स में से, जिसमें अस्सी जो है मार्क्स रिटर्न के हैं और बीस आपके एक्स्ट्रा के हैं, ठीक है। और हमने ये भी देखा कि जो स्कोर है, बहुत सारे कैंडिडेट ऐसे हैं जिनके केवल पांच नंबर हैं, फिर उससे आगे हैं जी छह नंबर वाले, फिर है जी नौ, फिर बारह, फिर चौदह, इस प्रकार से सीरीज चली हुई है, इस प्रकार के कैंडिडेट हैं। लेकिन जो मैक्सिमम जो कैंडिडेट हैं वो इस दायरे में आते हैं, ठीक है। और दूसरी चीज, रिटन एग्जाम की हम बात करें कि भाई एवरेज नंबर ऑफ क्वेश्चंस कितने सही हैं, तो लगभग लगभग दोस्तों सत्तावन से लेकर तिरसठ क्वेश्चन, लगभग इतने क्वेश्चन एवरेज स्टूडेंट्स के सही हैं। कहने का मतलब है कि बहुत सारे कैंडिडेट आपको जो है मेजोरिटी ऑफ स्टूडेंट जिनका स्कोर है रिटन एग्जाम में क्वेश्चन ठीक है वो इस रेंज में है सत्तावन से तिरसठ क्वेश्चन के। कुछ स्टूडेंट ऐसे हैं जिनके पैंसठ भी सही हैं, सत्तर भी सही हैं, बहत्तर भी सही हैं, पिछहत्तर भी सही हैं, और कुछ स्टूडेंट ऐसे हैं जिनके सत्तावन से कम नंबर यानी कम क्वेश्चन सही है। ठीक है, ये बात आपको समझ में आ गई। अब जो Final Cut Off बनेगी उसमें आप दो प्रकार से कह सकते हो। पहली चीज तो यह कि मान लीजिए जिसके साठ क्वेश्चन सही है उसको मैंने मान लिया जी सौ प्रतिशत, और जो एक्स्ट्रा है, जो सोशल क्राइटेरिया एजुकेशन के नंबर है वो तो एक्स्ट्रा ही है, वो इसमें अब ऐड नहीं होंगे। ठीक है, Cut Off निर्धारित होगी उससे, लेकिन वो परसेंटाइल में ऐड नहीं होंगे। कहने का मतलब है कि जो Final Cut Off बनेगी वो बनेगी जी साठ क्वेश्चन, साठ क्वेश्चन जिसके सही है उसके नंबर हुए जी अड़तालीस, अस्सी में से कितने नंबर बने जी अड़तालीस। अब मान लीजिए उसके एक्स्ट्रा नौ है तो अड़तालीस में नौ जोड़ेंगे तो कितना हो जाएगा जी सत्तावन। तो उस बच्चे के क्वेश्चन सौ में से जो स्कोर बना जी सत्तावन का, और ये उसकी क्या रहेगी Cut Off बनेगी। ठीक है, तो आपको ज्यादा दिमाग आ, मतलब खराब करने की आवश्यकता नहीं है कि क्या ये चीजें एसएससी कर रही है, बहुत लंबा चौड़ा खेल है, इसको समझने में टाइम लग जाएगा। ठीक है, तो ओवरऑल आप ये समझ लीजिए कि ये जो परसेंटाइल है वो ये बना है भाई कि साठ क्वेश्चन है सौ परसेंट, अगर सौ परसेंट की बात करो तो कितने क्वेश्चन जी साठ साठ क्वेश्चन, दोनों को ही एक दूसरे का फेरबदल यहां पे कहा गया है। लेकिन जो Final Cut Off अब जो बनेगी वो ये निर्धारित करेगी जी साठ क्वेश्चन का मतलब अड़तालीस क्वेश्चन, अड़तालीस नंबर, नो एक्स्ट्रा तो कितने हो गए जी सत्तावन। ठीक है, बात आ गई समझ में। ये डाटा हमने बता दिया है कि ये जो मेजोरिटी ऑफ स्टूडेंट ये हैं और मेजोरिटी ऑफ स्टूडेंट ये है, ग्रेजुएट पास भी आपको बहुत कम मिलेंगे, साठ परसेंट भी हमने ज्यादा बता दिया, लगभग मतलब दो प्रकार से चीजें हैं। इसके अलावा बहुत सारे फैक्टर और भी हैं। क्या क्या फैक्टर हैं दोस्तों? पहली चीज तो यह है कि बहुत सारे कैंडिडेट्स का अभी दिल्ली पुलिस में Selection हो चुका है। ठीक है, पांच हजार आठ सौ छियालीस पद थे और आप सभी जानते हैं कि दिल्ली पुलिस में भी मेजोरिटी ऑफ स्टूडेंट सत्तर परसेंट कैंडिडेट दिल्ली एनसीआर के ही लगते हैं और सत्तर परसेंट में भी लगभग हम कह सकते हैं कि थर्टी परसेंट तो हरियाणा से गए होंगे। तो वो Cut Off आपकी डिसाइड करते हैं दोस्तों, वहां से भी Cut Off पर फर्क पड़ता है दोस्तों। ठीक है, कहने का मतलब है कि जो Final Cut Off है जो सौ मार्क्स में से बनेगी, यहां पे मैं बना रहा हूं दोस्तों सौ नंबर्स में से सौ मार्क्स, जिसमें अस्सी नंबर का रिटर्न और बीस नंबर एक्स्ट्रा, टोटल मिलाकर किसी भी शिफ्ट में, क्योंकि मैंने आपको पहले बता दिया कि भाई इकतीस में से कम वाला भी उठेगा। इक्वल परसेंटाइल, इक्वल परसेंटाइल का मतलब होता है कि एक शिफ्ट में एक लेयर डिसाइड होती है कि इकतीस की हार्ड शिफ्ट थी तो इसमें पचपन क्वेश्चन वाले को उठा लो, इससे ऊपर जिसके क्वेश्चन सही हो सारे के सारे आ जाएंगे। एक वाले में मान लीजिए 60 क्वेश्चन वालों को उठा लिया, इस प्रकार से लेयर तैयार की जाएगी, उसके आधार पे Cut Off डिसाइड होगी। इक्वल परसेंटाइल का मतलब ये नहीं है कि हर शिफ्ट से बराबर कैंडिडेट उठाए जाएंगे, हर शिफ्ट से बराबर कैंडिडेट नहीं उठाए जाएंगे, हर शिफ्ट की अलग से Cut Off निर्धारित करके कैंडिडेट्स को बुलाया जाएगा, मतलब डाटा कलेक्ट किया जाएगा और उसके बाद फाइनल कंक्लूजन बना के एक Final Cut Off तैयार की जाएगी और उसके आधार पर रिजल्ट तैयार होगा दोस्तों। ठीक है, तो जो Final Cut Off है वो जो बनेगी और जो स्कोर आपका अगर अब जो हम रेंज बता रहे हैं उसके अंतर्गत अगर आपका बन रहा है तो आप अपना Selection पक्का समझ सकते हैं। आप किसी भी शिफ्ट में हैं, किसी भी दिन आपकी परीक्षा थी, अगर आपका ये स्कोर है तो आप Selection पक्का मान सकते हैं। देखिए दोस्तों, लास्ट ईयर जो दो, 2018 की भर्ती थी उसमें जो Final Cut Off गई थी वो सत्तावन गई थी, सत्तावन पॉइंट कुछ। ठीक है दोस्तों, अब उसमें हुआ क्या था, उसमें बहुत सारे बच्चों ने फेक नंबर भी लिए थे, लेकिन इस बार ऐसा नहीं होगा। इस बार आपको पता है बायोमेट्रिक हो रही है, तहसीलदार से नो गवर्नमेंट जॉब का सर्टिफिकेट मांगा गया है, उसकी भी तहकीकात हो रही है दोस्तों। ठीक है, और बायोमेट्रिक ज्वाइनिंग के टाइम पे होगी और हर इवेंट पर बायोमेट्रिक हुई है। तो ये बहुत सारे फैक्टर होंगे जो काम करेंगे। कहने का मतलब है कि लास्ट ईयर से ज्यादा Cut Off तो नहीं जाएगी, सत्तावन से ऊपर तो Cut Off नहीं जाएगी। अब आप जो मैं Cut Off बता रहा हूं, अपने रिटर्न क्वेश्चन, रिटर्न एग्जाम में कितने क्वेश्चन सही है उसका नंबर निकाल लेना, प्लस में जो आपके एक्स्ट्रा नंबर है वो जोड़ लेना, कुल मिलाकर 100 में से कितना स्कोर आपका बन रहा है वो देख लेना और हमसे मैच कर लेना। ठीक है, तो एक रेंज में बताऊंगा, एक्सपेक्टेड है ये, फाइनल कुछ भी नहीं है, लेकिन रेंज है कि हाँ जी मिनिमम इतना रह सकता है और मैक्सिमम इतना रह सकता है। तो जो Cut Off रहेगी दोस्तों जनरल कैटेगरी तिरपन से सत्तावन क्वेश्चन, मार्क्स सही है दोस्तों, क्वेश्चन बार बार मुंह से निकल रहा है, ये क्या रहेंगे मार्क्स। अगर 100 में से आपके तिरपन से सत्तावन नंबर बन रहे हैं तो Selection पक्का मान सकते हैं। अब ये तिरपन से सत्तावन क्या है, इकतीस की जो शिफ्टें थी उसमें तिरपन नंबर वाले का भी Selection होगा। ठीक है, और जो एक और दो वाली शिफ्टें हैं उनमें सत्तावन नंबर आपके हैं तो Selection हो जाएगा, उससे कम है तो मुश्किल चांस बन सकता है। बात आ रही समझ में? तो ये रेंज है कि इससे इसके बीच में Cut Off रह सकती है, हर शिफ्ट वाइज Cut Off बनाए तो। ठीक है, तो मैं ये अलग अलग नहीं बता रहा कि इकतीस कितनी जाएगी, एक कितनी जाएगी, दो कितनी, कंबाइन बता रहे हैं कि इस रेंज में आपके नंबर हैं, Selection पक्का समझ सकते हैं। इसके अलावा बात करें दोस्तों ईडब्ल्यूएस कैटेगरी की तो तिरपन से छप्पन, ठीक है। बीसीबी कैटेगरी की बात करें तो दोस्तों यहाँ पे ये भी लगभग समान रहती है, ज्यादा अंतर नहीं मिलेगा, तो ये रहेगी दोस्तों बावन से पचपन के आसपास। ठीक है, और बीसीए कैटेगरी की बात करें तो बीसीए रहेगी दोस्तों इक्यावन से तिरपन के आसपास, और एससी कैटेगरी की बात करें तो 48 से इक्यावन के आसपास ही Cut Off रहने की उम्मीद है दोस्तों। ठीक है, ये फाइनल हमारे डाटा के अकॉर्डिंग Cut Off बन रही है, पॉइंटों में हम नहीं गए, ठीक है, क्योंकि परसेंटाइल किस प्रकार से काम करता है मैंने आपको पहले बताया कि पिचहत्तर क्वेश्चन, अड़सठ क्वेश्चन, पैंसठ क्वेश्चन तीनों को ही सौ प्रतिशत मान लिया गया। ठीक है, तो फिर Cut Off का परसेंटाइल का कोई मतलब नहीं है, लेकिन ओवरऑल अगर हम देखें तो इस रेंज के आसपास आपकी Cut Off रह सकती है दोस्तों। यानी इकतीस वाला अगर कोई बच्चा है और बीसीबी कैटेगरी में है और रिटर्न एग्जाम के और एक्स्ट्रा दोनों को जोड़कर अगर टोटल स्कोर उसका बावन के आसपास बन रहा है तो वो अपना Selection पक्का समझ सकता है। ठीक है दोस्तों, तो ये हमने डाटा के अकॉर्डिंग Cut Off बनाई है। हो सकता है, देखो इससे ज्यादा तो जाएगी नहीं, ठीक है दोस्तों, इससे कम रह सकती है, कम कितनी रह सकती है ये रेंज हमने बता दी है, इसके आसपास ही आपकी Cut Off रहने वाली है। रिजल्ट आपको 10 अप्रैल से पहले पहले देखने को मिल जाएगा Haryana police Male Constable का। ठीक है, और उम्मीद करूंगा एनालिसिस आपको पसंद आया होगा। हो सकता है कि छोटी मोटी शब्द मैंने उल्टे बोल दिए होंगे, गलती कर दी होगी, उसके लिए हम क्षमा चाहेंगे। ओवरऑल जो फाइनल कंक्लूजन वो आपके सामने है। वीडियो को लाइक करें, SHARE करें, चैनल को SCBRIBE कर लीजिए इसी प्रकार हमारे साथ जुड़े रहने के लिए। और किसी प्रकार की लेटेस्ट न्यूज अपडेट को पाने के लिए Telegram Channel पे ज्वाइन करें, जिसका लिंक डिस्क्रिप्शन में दिया हुआ है। धन्यवाद।